नमस्कार आप देख रहें हैं आपका अपना टागी पीट्स टीनी चैनल जहाँ पर मैं प्रिया बांडे आप सभी का एक बाद फिर से स्वागत करती हूँ बाद करने जा रही हैं कलस्टीनी के दि मोस्ट पॉपुलर शो सुहागन की काईज आपको पता ही होगा कि सीरियल सुहागन में अब हो चुकी है स्वारा और वितान शादी जिस शादी के बीच जो हमारी ध्वानी है वो अभी भी आने की कोशिश कर रही है वो विदान को हासल करने की कोशिश कर रही है जिसके लिए वो गलत तरीकों का भी इस्तमाल कर रही है जिसमें कोयल जो है वो उसका साथ दे रही है मगर अब कहानी में आने जा रहा है एक ऐसा ट्विस्ट जिसकी वजह से कहानी में आ जाएगा एक रोमांचक मोड देरसल शो की कहानी में अब स्वरा को ध्वनी पर शक होने वाला है जिसके बाद स्वरा अपने पती वेदान से ध्वनी को दूर रखने की कोशिश करने वाली है आप जानते हैं कि ध्वनी तो बोल सकती नहीं है मगर फिर भी वो इशारों से ध्वनी को ये बात समझाने की कोशिश करती है कि वो उसके सुहाद से दूर रहे मगर ध्वनी तो उसके सुहाद को उससे छीनने आई है तो भला उससे दूर कैसे रहेगी दूसरी तरफ वो वेदानत को ये एसास कराना चाहती है कि वो अभी भी उससे इतना प्यार करती है कि वो उसके बिना नहीं रह सकती है तो कहीं न कहीं वेदांत को पाने के लिए वो एक बार फिर से कोई ओची हरकत करती नजर आईगी जिसके बाद से आज जाने वाला है वेदांत को बहुत ही जादा खुशा यहाँ पर स्वरा के बनाए हुए खाने को खराब करने की कोशिश करेगी ध्वनी। तो वही स्वरा का हाथ तक जलाने की भी कोशिश करेगी। ऐसे में विदान्त देख लेगा ध्वनी की ये चाल और गुस्से में उठ जाएगा विदान का हाथ ध्वनी के गालों पर रेहा और ये गालों पर बड़ा चाटा ध्वनी को बहुत जोर का लगने वाला है और ये बताने वाला है कि विदान्त स्वरा के साथ कुछ भी गलत होता हुआ बरदाश्त नहीं कर सकता है क्योंकि वो एक बहुत ही सुलजी हुई मासूम सी और अच्छी लड़की है और ऐसे में उस सुहाग को चैने की जो चाहत है और ऐसे में आग लगा हुआ है द्वानी के अंदर उस आग में घी डालने का काम करने वाली है कोयल और कोयल जो है ध्हानी को और बी ज्ULत जादा गुस्सा दिलाने वाली है जिसकि वो स्वरा की ज्यान ले ले तो गाईस काफी इंटरूस्टिंग होने वाला है सीरियल सुहादन का आने वाला यह थपड़ वाला एपिसोड आप जरा भी मिसमत कीजेगा जरूर देखिएगा और ऐसे लेटे सब्जेट के लिए सब्स्राइब कीजेए हमारे चैनल टाली पीप्स टीवी को